नमस्कार दोस्तों, SRP EDUCATION पर एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में कक्षा 6, 7 और 8, कक्षा 6, 7, 8 की संस्कृत पाठ्यपुस्तक से लिए गए महत्वपूर्ण श्लोक, सूक्तियाँ और सुभाषित कह सकते हैं, इन सभी का एक संग्रह लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं। reet exam 2021 में परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है, अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण रहेंगे। खासकर रीट के लिए एग्जाम के लिए है। कक्षा 6, 7, 8 की पाठ्य पुस्तक से लिए गए महत्वपूर्ण श्लोक और सूक्तियाँ कक्षा 6 से शुरू करते हैं। कक्षा 6 में अष्टम पाठ है, सूक्ति स्तबक है। अष्टम पाठ है। पहला जो श्लोक है कक्षा 6 का, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथै न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। सबसे पहले इस श्लोक में जो भी व्याकरणिक प्रश्न बन रहे हैं उन सब के बारे में सोच लेते हैं। ही का ही है जो अव्यय शब्द है जिसका अर्थ होता है निश्चय ही। ने भी अव्यय शब्द है जिसका अर्थ है नहीं। अब इनमें विभक्ति देख लेते हैं। उद्यमेन में तृतीया का एक वचन है, कार्याणि में प्रथमा बहुवचन है और मनोरथ में तृतीया बहुवचन है, सुप्तस्य में षष्ठी एक वचन है, सिंहस्य में षष्ठी एक वचन है, मुखे में सप्तमी एक वचन है और मृगाः प्रथमा बहुवचन है। और इसमें जो धातु रूप बन रहे हैं जैसे सिद्ध्यंती लट लकार प्रथम पुरुष का बहुवचन है, प्रविशंति में प्र उपसर्ग है और लट लकार प्रथम पुरुष का बहुवचन है। श्लोक का हिंदी अनुवाद है, परिश्रम से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि, परिश्रम से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं। न मनोर्थे, न मनोर्थे यानी मन की इच्छा मात्र से सिद्ध नहीं होते। न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशंति मुखे मृगा, क्योंकि सोए हुए शेर के मुख में हिरण प्रवेश नहीं करते हैं, अतः सदैव ही परिश्रम करना चाहिए, उद्यम करना चाहिए। दूसरा श्लोक लेते हैं, पुस्तके पठिते पाठे जीवने नैव साधिते किम भवेत् तेन पाठेन जीवने यो ने सार्थक है। पुस्तकों से संबंधित है। इसमें पठिते में कत प्रत्यय है, पुस्तके में सप्तमी एक वचन है, जीवने में सप्तमी एक वचन है, नेव, नेव में यहाँ पर वृद्धि संधि हुई है, ने प्लस एव। साधित है किम भवेत तेन पाठेन, तेन यहाँ पर सर्वनाम शब्द है, यो भी सर्वनाम शब्द है।
हिंदी अनुवाद देख लेते हैं। यदि पुस्तक में पढ़ा गया, पुस्तकें पठिते, यदि पुस्तकें, यदि पुस्तक में पढ़ा गया पाठ जीवन में उपयोगी नहीं होता है या उप, उपयोग में नहीं लिया जाता है, नहीं लिया गया, तो जीवन में जो पाठ पढ़ते हैं तेन पाठेन, तो जीवन में जो पाठ सार्थक यानी कि अर्थपूर्ण नहीं है, उस पाठ से क्या लाभ। अर्थात पुस्तक में से प्राप्त ज्ञान का उपयोग जीवन में अवश्य ही करना चाहिए। तीसरा श्लोक ले रहे हैं। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वतुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् तदेव वक्तव्यम प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। इस श्लोक में तुष्यंती में लट लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन है, जंतवे प्रथमा विभक्ति का बहुवचन है और तस्मात् है वो सर्वनाम पद है, वक्तव्यम में तव्यत प्रत्यय है और वचने में सप्तमी का एक वचन है। श्लोक का हिंदी अनुवाद देख लेते हैं। सभी मनुष्य सर्व जंतु है, सभी प्राणी प्रिय वचन कहने से प्रसन्न होते हैं, संतुष्ट हो जाते हैं, इसीलिए मधुर वचन ही बोलने चाहिए। तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, इसलिए मधुर वचन ही बोलने चाहिए। अर्थात मधुर वचन बोलने से सभी प्राणी है वो संतुष्ट होते हैं। बोलने में कंजूसी क्यों, वचने का दरिद्रता, बोलने में कंजूसी क्यों, इसलिए सदैव मधुर वाणी का ही प्रयोग किया जाना चाहिए। अगला श्लोक है चार नंबर श्लोक। गच्छन पिपीलिको याति योजना नाम सत्यानपि अगच्छन वेनतय अपि पदमेकम न गच्छति। गच्छन में यहाँ पर गच धातु और शतृ प्रत्यय है और यहाँ पर यण संधि हुई है, शतानी प्लस अपि। अगच्छन लंग लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन है। वेद वेनतय अपि में विसर्ग उत्व संधि हुई है। गच्छति गच धातु का लट लकार प्रथमा एक वचन है, न यहाँ पर अव्यय पद है। श्लोक का हिंदी अनुवाद देख लेते हैं। गचन, गचन का अर्थ है जाते हुए, चलती हुई चींटी है वो सैकड़ों सैकड़ों योजन तक जा सकती है, सैकड़ों कोस पार कर लेती है, किंतु न चलता हुआ, किंतु न चलता हुआ गरुड़ एक कदम भी, वेनतय का अर्थ है गरुड़, गरुड़ एक कदम भी नहीं जाता है। अर्थात निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, निरंतर प्रयास करने से सभी कार्य है वो सिद्ध होते हैं। लास्ट पांचवा श्लोक है। काके कृष्ण पिके कृष्ण को वेदः पिक काकयोः वसंत काले प्राप्ते काके काके पिके पिके। वसंत ऋतु का यहाँ पर वर्णन किया गया है। काके शब्द का अर्थ है कौवा, कृष्ण शब्द का अर्थ है काला रंग और पिके का अर्थ है कोयल।
कि वसंत का समय आने पर जो कोयल है और कौवा है उसमें अंतर दिखलाई देता है। कौवा काला है और कोयल भी काली है, काके कृष्ण है पीके कृष्ण है, दोनों में रंग में कोई अंतर नहीं है। वसंत ऋतु आने पर कौवा कौवा और कोयल कोयल ही है। बाह्य रूप से एक समान होने पर भी समय आने पर उनके आंतरिक गुण है वो प्रकट हो जाने से दोनों का अंतर है वो स्पष्ट हो जाता है। आगे कक्षा सात के श्लोक लेते हैं। कक्षा सात सुभाषितानि। पहला श्लोक है पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जलम अनम सुभाषितम मूढ़े पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते। पृथिव्याम यानी कि धरती पर, त्रीणि यानी कि तीन, रत्न, जलम, अनम और सुभाषितम। मूढ़े यानी मूर्खों के द्वारा पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते। मूढ़े में तृतीया का बहुवचन है, पाषाण खंडेशु में तत्पुरुष समास है और यहाँ पर संयोग है जलम प्लस अनम और सुभाषितम में कत प्रत्यय है। श्लोक का अर्थ है पृथ्वी पर तीन ही रत्न होते हैं, मुख्य रूप से वास्तविक रूप से तीन रत्न हैं, जल, अन्न और सुभाषित। मूर्खों के द्वारा पत्थर के टुकड़ों को रत्न की संज्ञा दी जाती है। दूसरा श्लोक है सत्येन धार्यते पृथ्वी सत्येन तपते रवि सत्येन वाति वायुश्च सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम। सत्य की महिमा का वर्णन है, सत्य से ही पृथ्वी धारण होती है, धारण की जाती है, सत्य से ही सूर्य चमकता है, सत्य से ही वायु बहती है, सर्वम सब कुछ है वो सत्य पर ही विद्यमान है। तीसरा श्लोक है दाने तपसी शौर्य च विज्ञाने विनय नय विस्मयो नहीं कर्तव्यो वसुंधरा बहुरत्ना वसुंधरा। इस श्लोक में रत्न बताए हैं, दाने दान में, तप में, शौर्य यानी वीरता में, विज्ञान में, विनय और नय। विनय का अर्थ है विनम्रता में, नय का अर्थ है नीति में। विस्मयो नहीं करते हो, आश्चर्य नहीं करना चाहिए। बहुरत्ना वसुंधरा, पृथ्वी पर बहुत सारे रत्न मौजूद है। दान में, तप तप में, शौर्य में, विज्ञान में, विनम्रता में, नीति में। चार नंबर श्लोक है सद्भिरेव स आसीत सद्भिः कुर्वीत संगतिम सद्भिर्विवादम मैत्रीम च न असद्भिः किंचित आचरेत। यहाँ पर दीर्घ संधि हुई है, न प्लस असद्भि, और यहाँ पर विसर्ग ऋत्व संधि भी हो सकती है, सद्भि ही प्लस रे एव विसर्ग ऋत्व संधि। सज्जनों के साथ में ही व्यवहार किया जाना चाहिए। सद्भिरेव से आशीत सद्भि कुर्वीत संगतिम, सज्जनों की संगति करनी चाहिए। सद्भि विवादम मैत्रीम च, सज्जनों के साथ में विवाद और मित्रता रखनी चाहिए, मित्रता करनी चाहिए और सज्जनों के साथ में विवाद करना चाहिए। न असद्भि किंचित आचरेत, और दुर्जनों के साथ में किसी तरह का आचरण यानी कि व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए।
प्रश्न नंबर श्लोक संख्या पाँच है। धन धान्य प्रयोगेषु विद्याया संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जे सुखी भवेत्। सुखी होवे धन धान्य के प्रयोग में, विद्या का संग्रह करने में, आहार यानी भोजन में और व्यवहार करने में जो लज्जा त्याग देता है वह सुखी होता है। छह नंबर श्लोक है, समावशीकृति लोके समया किम न साध्यते, सात शांति खड़गे करे यस्य किम करिष्यति दुर्जन है। समावशीकृति लोके, संसार में समा ही ऐसा एक वशीकरण है, समा के द्वारा सब कुछ वश में किया जा सकता है। समया किम न साध्यते, समा के द्वारा क्या सिद्ध नहीं किया जा सकता है। अर्थात शांति रूपी जो तलवार है जिसके हाथ में, उसका दुर्जन है वो कुछ भी नहीं कर सकता है। किम करिष्यति दुर्जन है, दुर्जन उसका कुछ भी नहीं कर सकता है। अब बढ़ते हैं कक्षा आठ के श्लोक लेते हैं। कक्षा आठ के लिए सुभाषितानि पाठ से पहला श्लोक लिया गया है। गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा सुस्वादु तोयः प्रभवन्ति नद्यः समुद्रम आसाद्य भवन्ति अपेयः। इस श्लोक में गुणवान के महत्व को बताया गया है। जिस प्रकार उत्पन्न होते समय जो नदी का जल है मीठा होता है, पीने योग्य होता है और समुद्र में मिल जाने पर वह खारा हो जाता है, पीने योग्य नहीं रहता है। उसी प्रकार गुण है वो गुणवान में रहने पर ही गुण माने जाते हैं, गुण होते हैं, वही गुण निर्गुण के पास में जाने पर दोष बन जाते हैं। दूसरा श्लोक है, साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशुपुच्छ विषाणहीन तृणम ने खाद नपि जीव माने तद भाग देयम परमम पशु नाम। दो नंबर श्लोक है, साहित्य संगीत कला से विहीन, कला से रहित मनुष्य पूंछ और सींग से रहित साक्षात पशु होता है। घास नहीं खाते हुए भी, घास नहीं खाते हुए भी मनुष्य जीवित रहता है। वह मनुष्य का परम, पशुओं का परम सौभाग्य है कि मनुष्य घास नहीं खाते हैं। यदि मनुष्य घास खाने भी लगे तो पशुओं को खाने योग्य घास भी प्राप्त नहीं होगा। तीन नंबर श्लोक है, लुब्धस्य नश्यति यशः पिशुनस्य मैत्री नष्ट क्रिय से कुलम अर्थ परस्य धर्म है विद्याफलम व्यसनीन कृपणस्य सौख्यम राज्यम प्रमद सचिवस्य नराधिपस्य। इस श्लोक में अनेक प्रकार के दुर्गुणों को त्यागने की प्रेरणा दी गई है। दुर्गुण कौन कौन से हैं? इस श्लोक में लोभी का यश, लुब्धस्य नश्यति यश है, लोभी का यश, चुगलखोर की मित्रता, पिशुनस्य मैत्री, कर्महीन, नष्ट क्रिय से कर्महीन जो निकम्मा होता है, कर्महीन का कुल नष्ट हो जाता है, धन के लालची का धर्म नष्ट हो जाता है, व्यसनी का विद्या का फल नष्ट हो जाता है, कंजूस का सुख नष्ट हो जाता है और अभिमानी मंत्रियों वाले राजा का राज्य नष्ट हो जाता है। अतः इन दुर्गुणों का त्याग कर देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं श्लोक संख्या चार। पीत्वा रसम तु कटुकम मधुरम समानम माधुर्यमेव जनयेत मधुमक्षिकासो संता तथैव सम सजन दुर्जना नाम श्रुत्वा वचे मधुर सुक्त रसम सृजंती। इस श्लोक में सज्जनों की महिमा का वर्णन किया गया है। जिस प्रकार मधुमक्खी मधुमक्खी कड़वे एवं मीठे दोनों प्रकार के रस का पान करके भी मधुरता यानी शहद को ही प्रदान करती है, उसी प्रकार सज्जन लोग उसी प्रकार सज्जन लोग है वो सज्जन या दुर्जनों के वचनों को सुन करके समान रूप से ग्रहण करते हैं और केवल मधुर सुक्त वचन की ही रचना करते हैं, मधुर वचन ही बोलते हैं। अगला श्लोक है पाँच नंबर श्लोक। विहाय पौरुषम यो ही देवम देवम अवलंब्यते प्रासाद सिंह व तस्य मूर्धनि तिष्ठन्ति वायसः। इस श्लोक में पराक्रम से रहित महल में स्थित मूर्ति वाला जो सिंह है, शेर की जो मूर्ति होती है, वो मस्तक पर कौवे बैठते रहते हैं। उसी प्रकार जिस प्रकार कोई व्यक्ति परिश्रम से रहित होकर के परिश्रम नहीं करता है, केवल भाग्य पर आश्रित रहता है, देवम यानी भाग्य, केवल भाग्य पर आश्रित रहता है, वह कायर के समान दुर्जनों से घिरा हुआ होता है। अतः हमें भाग्य पर ही आश्रित नहीं होकर के परिश्रम करना चाहिए। छह नंबर श्लोक है। पुष्प पत्र फल छाया मूल वल्कल दारू भी धन्या महीरुहा येषां विमुखम यान्ति न अर्थिनः। वृक्ष की महानता का वर्णन किया गया है। वृक्ष धन्य है क्योंकि वृक्ष पुष्प, पत्ते, फल, छाया, छाल, लकड़ियां प्राप्त करके कोई भी जो याचक आता है उसे निराश होकर वापस नहीं जाता है। वृक्ष उनके सभी की मनोकामना पूर्ण करते हैं। वृक्ष की दानशीलता को देख करके उन्हें धन्य कहा गया है। लास्ट श्लोक है। चिंतनीया ही विपदाम आदावेव प्रतिक्रिया ने कूप खन्नम युक्तम प्रदीप्ते वहीनाम गृह। विपत्तियां आने से पहले ही उसके निवारण के लिए उपाय सोचना चाहिए, सोच लेना चाहिए। विपत्ति आने के बाद किया गया जो उपाय है वो उसी प्रकार व्यर्थ होता है जिस प्रकार घर में आग लग जाने से कुआं खोदना व्यर्थ होता है। इसलिए विपत्ति आने से पहले ही उसके निवारण के उपाय सोच लेना चाहिए। धन्यवाद।